नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल study exam पे। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे जो कट ऑफ्स के लेकर यहाँ पे बहुत ही बड़े अपडेट लेके आया हूँ मैं। और दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली बात कि यहाँ पे कई सारी न्यूज़ आ रही है, कई लोगों के कमेंट्स भी आए हैं कि क्या सर भर्ती अभी भी फंस सकती है, क्या यहाँ पे भर्ती के फंसने के ज़्यादा चांसेस हैं, यहाँ की गर्ल्स की कट ऑफ क्या जा सकती है। गर्ल्स भी बहुत ज़्यादा परेशान है कि उनकी कट ऑफ्स को लेकर कि मतलब कि हमारी कट ऑफ्स क्या जाने वाली हैं, कि जैसे कि फीमेल कट ऑफ अलग से जाती है आपको जैसे कि पता है। तो यहाँ पे ये फीमेल कट ऑफ्स क्या रहने वाली है इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये पंद्रह हज़ार जो संदिग्ध छात्र हैं इनको एसटीएफ किस तरीके से निकाल रहा है, इसको लेकर बार बार मैं आपको बताए जा रहा हूँ कई सारी चीज़ें, मगर कोई भी इस चीज़ को सही से समझ नहीं पा रहे कि आखिर में मतलब क्या होने वाला है, किस तरीके से प्रोसीजर होगा और result इतना डिले क्यों हो रहा है और result कब तक आने की ज़्यादातर चांसेस हैं। क्या आप लोग को पता है दोस्तों कि मतलब ये जो result है ये बहुत ही ज़्यादा डिले हो सकता है, ये अभी भी नवंबर में ना निकल के आप लोग का result दिसंबर तक आने की मैक्सिमम चांसेस बन रही हैं, क्योंकि इसके पीछे की रीज़न भी वो मैं वीडियो में आगे डिस्कस करूंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बोलना चाहूँगा जितने भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग वीडियो लाइक नहीं करेंगे तो दोस्तों आप लोग को वीडियोस का रिकमेंडेशन कैसे जाएगा। सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, आपके लिए मैं पल पल की अपडेट्स लेके आता रहता हूँ। और आप लोग दोस्तों यहाँ पर पूरी लेखपाल की आपको पूरी जानकारी मिलेगी, DV के लिए कौन से Documents चाहिए, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलती रहेगी। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और पूरे मतलब कि अपने दोस्तों में सबसे ज़्यादा इसको शेयर कर दो। तो दोस्तों आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ कि जो पंद्रह हज़ार संदिग्ध छात्र है किस तरीके से पहले छंटाई होगी। दोस्तों ये छटाई तब होगी जो सबसे पहले आप लोग का जो result कॉपी जैसे जैसे आप लोग की चेक होते जा रही है, नंबर्स जैसे जैसे आते जा रहे हैं स्टूडेंट्स के, उनका आयोग क्या कर रहा है, आयोग उसके जैसे जो टॉप पंद्रह हज़ार के स्टूडेंट्स होंगे उन पंद्रह हज़ार स्टूडेंट्स के जो नंबर है उनको एसटीएफ को जांच के लिए भेज देगा। और फिर उनके अगेंस्ट जो उनके मतलब जो संदिग्ध पाए जाएंगे, मतलब जो इनको लगेगा कि मतलब ये, ये संदिग्ध बच्चे हैं, पंद्रह से तीस हज़ार बच्चों को पूरा छांट लिया जाएगा स्टार्टिंग के कि इसमें से ये संदिग्ध पाए जा रहे हैं, और उनके ऊपर जांच बैठाई जाएगी और उनकी पूरा बायोडाटा निकाला जाएगा, उनके बारे में हर चीज़ की डिटेल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। वहाँ के जहाँ जहाँ के इन्होंने exam दिया, जो बच्चा जिस जगह का है, जिस जिस सेंटर का है, वहाँ वहाँ से आप लोग की रिपोर्ट्स सारी मंगाई जाएगी और वहाँ का सीसीटीवी फुटेज चेक कराए जाएंगे और वो सारी चीज़ें देखी जाएंगी और पर्ची वगैरह हर चीज़ का वहाँ पे देखा जाएगा कि कौन से लोग का किससे लिंक है, क्या चीज़ है, हर चीज़ आप लोग का वहाँ पे संदिग्ध छात्रों को पकड़ा जाएगा। ये चीज़ हो गई आप लोग का यहाँ पे कि जो पंद्रह संदिग्ध छात्रों की बात है वहाँ पे। अब कट ऑफ कम जाएगी या ज़्यादा जाएगी इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ आप लोग के हंड्रेड परसेंट कम जाएगी अगर प्योर प्योर अगर यहाँ पे पूरा एकदम प्योर वैकेंसीज चल रही हैं और यहाँ पे आप लोग का मतलब जितने लोग भी मेहनत किए हैं आप लोग खुद आइडिया लगा सकते हैं कि कट ऑफ्स यहाँ पे कितनी जा सकती है। और यहाँ पे मैक्सिमम दोस्तों आपके सत्तर से पचहत्तर के आसपास ही आप लोग की कट ऑफ्स जाने वाली है।
जनरल स्टूडेंट्स अगर दोस्तों आप लोग के 75 प्लस नंबर हैं तो आप लोग बहुत ही ज़्यादा safe score में हैं। और यहाँ पे जो फीमेल CUT-OFF है गर्ल्स की क्या जाने वाली है, इसको लेकर भी बहुत ही बड़ी आशंका जती हुई है। लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा इसके अगेंस्ट मतलब दिमाग में ये आ गया कि मतलब गर्ल्स की CUT-OFF क्या जाने वाली है, गर्ल्स भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रही है इस चीज़ के रिगार्डिंग। अभी भी दोस्तों एक और बात बताई जा रही है कि मतलब क्या भर्ती फंसने की ज़्यादातर चांसेस अभी भी है, क्या भर्ती फंस सकती है? तो दोस्तों बताया जाए कि अभी तक की इस गवर्नमेंट में जो अभी चल रहा है जितनी भी यहाँ पे एक भी भर्ती अभी क्लियर नहीं हो पाई है। और अब दोस्तों आपको पता ही है कि इलेक्शन आने वाले हैं, 2024 में इलेक्शन है और ये भर्ती अगर फंस जाएगी तो आप समझ लीजिए दिक्कत हो सकती है, क्योंकि इन्होंने कोई भी भर्ती अभी तक क्लियर नहीं हुई है, कोई भी भर्ती यहाँ पे कंफर्म नहीं की गई है, इन्होंने ना कोई ज़्यादातर इस टाइप से मतलब इन्होंने कोई काम किया है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि ये मतलब कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। मगर ये चीज़ यहाँ पे बता दिया गया कि ये लेखपाल की भर्ती आपकी बिल्कुल नहीं फंसने वाली है। 2018 वीडियो वाला भी आप लोग देख सकते हैं कि लोग अपनी ज्वाइनिंग का इंतज़ार कर रहे थे, मगर उस समय भी मगर उसके बाद भी दोस्तों भर्ती वहाँ पे आप लोग की बताई जा रही है कि जो भर्ती है वो उसको कैंसिल कर दिया गया था। मतलब 2018 वाली भर्ती जहाँ पे लोग अपनी भर्ती का मतलब वेट कर रहे थे कि मतलब अब हमारा सिलेक्शन होने जाएगा, अब हम लोग को जाके ज्वाइन करना है, लेकिन उसके बाद भी दोस्तों *कोर्ट case* चले वगैरह वगैरह फलाना ढिमाका हर चीज़ें चली और पूरा की पूरी भर्ती को कैंसिल कर दिया गया। तो आप लोग समझ सकते हैं कि लेखपाल का भी क्या हो सकता है, मगर ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ये लेखपाल की भर्ती है और लेखपाल की भर्ती आपकी प्योर एकदम यहाँ पे होने वाली है। इस भर्ती को कैसे न कैसे करके आप लोग को यहाँ पे पूरा का पूरा कंप्लीट किया ही जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे अब बात की जाती है फीमेल CUT-OFF की कि यहाँ पे क्या जा सकती है। अगर फीमेल्स हमारी माताएं बहनें जितने भी लोग exam दिए हैं लेखपाल का, आप लोग को हम बता दें कि यहाँ पे जो आपकी CUT-OFFs हैं वो आप लोग की यहाँ पे जो female CUT-OFFs है वो आप लोग की 70 से 73 के बीच में रहने वाली है फीमेल्स CUT-OFFs की। इस चीज़ के लिए अगर आप लोग 70 के ऊपर नंबर आ रहे हैं गर्ल्स के, जितनी भी गर्ल्स हैं, तो आप लोग अपने आप को safe score में मानिएगा, आप लोग सेफ हैं बहुत ही ज़्यादा, और आप लोग मतलब कि DV के लिए रेडी होना शुरू कर दें, क्योंकि ये मतलब कि 70 तक माना गया है, भर्ती एकदम प्योर स्वच्छ रही तो इस हिसाब से इतनी CUT-OFF जाने की चांसेस और गर्ल्स की CUT-OFF इतने के आसपास ही 100% जाने वाली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनालिसिस और बहुत ज़्यादा एकदम डिटेल यहाँ पे डाटा को लेकर हम लोग यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि जहाँ पे मतलब अलग अलग संस्थान है, सबसे मतलब कि हम लोग की बातचीत चलती रहती है और उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग आपको इसके यहाँ पे सारी चीज़ों को एकदम डिटेल में डाटा को हम लोग बता रहे हैं। जैसे गूगल डाटा शीट्स पे आते रहते हैं, जैसे लोग मतलब पोलिंग कराते हैं, इन इन सब चीज़ों को एकदम सब चीज़ को मायने रखते हुए इसके आधार पे हमने आपको ये सारी चीज़ें CUT-OFFs को हम लोग आपको बता रहे हैं। अब बात की जाए कि दोस्तों क्या मतलब कि क्या लेखपाल की भर्ती के परिणाम अभी भी संकट में है, तो दोस्तों मैंने अभी बताया जैसा कि जो इसके परिणाम है इसको संकट में थे, मगर अब ये संकट में नहीं रहने वाले हैं, क्योंकि अब चुनाव आने वाले हैं। अगर ये भर्ती संकट में चले गई तो ये दिक्कत हो सकती है, इसीलिए। लेकिन ये चुनाव मतलब कि चुनाव की वजह से ये भर्ती अब संकट में नहीं आने वाली है, ये चीज़ आप लोग मान के रख लीजिए। और।
जो आप लोग का लेखपाल का ये पूरा हंड्रेड परसेंट आप लोग का ये जारी किया जाएगा और ये result आप लोग का आके ही रहेगा। और ये अभी नवंबर नहीं तो दोस्तों दिसंबर में आप लोग का इसका result जारी किया ही जाएगा, जहाँ पे आप लोग का DV के लिए आपका result निकाल दिया जाएगा। आप हंड्रेड परसेंट गारंटीड आप लोग रेडी रहिएगा। जो पंद्रह हज़ार है वो इसी टाइप से छटाई होगी, जैसा मैंने आपको बताया कि पंद्रह हज़ार को जो स्टार्टिंग के पंद्रह से तीस हज़ार बच्चे होंगे उनकी ही पूरी कॉपीज़ को चेक किया जाएगा और उनको पूरा बाकायदा उनकी कॉपीज़ को मतलब कि अच्छे से जांच की जाएगी। उसके बाद इनको देखा जाएगा कि मतलब उनका हर चीज़ के बारे में मतलब एनालिसिस किया जाएगा, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बता दिया है। और बात आती है कि अब हम लोग DV के लिए कौन-कौन से Documents लेंगे। दोस्तों DV के लिए Documents वाली वीडियो भी मैंने बना रखी है, उसमें मैंने मतलब स्टार्ट लास्ट में बताया था। अब पर्टिकुलरली अगर आपको पूरे पूरा वीडियो ही चाहिए कि DV के लिए पर्टिकुलरली हर एक के लिए मतलब कौन-कौन से Documents चाहिए, तो दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि उसके ऊपर बनाने के दोस्तों थोड़ा टाइम चाहिए कि आपको कौन-कौन से Documents चाहिए सबके लिए। तो अगर ज़्यादा कमेंट्स आते हैं और उसके रिगार्डिंग कि आपको डॉक्यूमेंट में कौन-कौन से Documents लगने वाले हैं, तो दोस्तों मैं उसके बारे में पूरी वीडियोस पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ यहाँ पे जरूर शेयर करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो कट ऑफ्स है वो आपकी जनरल की भी मैंने बता दी है और फीमेल कट ऑफ्स के भी बता दिए कि इतने के आसपास ही जाने वाला है और इससे ज़्यादा आप लोगों की कट ऑफ्स यहाँ पे नहीं जाने वाली है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा दिमाग में और अपना एकदम इसका माइंड मेकअप कर लीजिए कि इतने के अराउंड ही आप लोग की लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे जाने वाली है और इसके अकॉर्डिंग ही आप लोग का यहाँ पे लेखपाल भर्ती होने वाला है। और यहाँ पे और बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग का जो यहाँ पे कि DV के लिए मतलब result डेट बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा है कि result कब तक आएगा कब तक आएगा, मैंने बता दिया, दस बार बता चुका हूँ। इस चीज़ को दिमाग में डाल लीजिए कि ये भर्ती डिले जितना हो रही है उतना आप लोग के लिए सही है। पूछिए क्यों? क्योंकि अगर भर्ती डिले नहीं होगी, अगर जल्दीबाजी में निकल गया तो इसमें चांसेस है कि एसटीएफ मतलब अपना काम सही से नहीं कर पा रही है। It means delay हो रहा है तो it means STF मतलब इसके पीछे बहुत ही तेज़ी से लगी हुई है और सारे संदिग्ध छात्रों को निकालने की मैक्सिमम चांसेस चल रही है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, बस यहीं पे हम लोग वीडियो को समाप्त करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। दोस्तों ऐसी और अमेजिंग वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूले। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।